नमो-नमंविध्यार्थिओं संस्कत विशे की कक्षा आर्ट में TSN online प्रहेलिक अशेशक पर्ष्ण प्राष्ण संख्या 1 श्लोकांशेशियों रिखते स्तानानी पूर्यात इस प्रश्न पर चर्चा की साथी में प्रश्चन संक्या दो जो क्रॉसमैच का ऊद्व प्रत्षत करें ने करेंगे तौ शुरू करते हैं Yuko स्चार्ट करते हैं संधी प्रश्चन संख्या 4 कॉष्चन Tara欸ूस संधी विच्छीद्म पूरियत यानि कि जो वर्ष दिये गया है उनको हमें फिलप्स में उसका संदी विच्छेत करके फिल करना है तो पहला प्रश्ण दिया गया है इसका प्रश्ण संग्या चारका का है करिणाम कुलम करिणाम कुलम ठीक है तो संदी विच्छेत इसका क्या होगा करिणाम प्लस क लमाम फिल कर देंगे next देखते है को अभूत ये अग्राचिन है बचो स्था चिन अच्राइज चेंग से इस कोुछ उक्रें होता है और जे वह मों इसका संद्विषेत करेंगे तो क्या बनेंगा कहा प्रास अभूत कहा प्लास अभूत को वूत ठीक है next है अत्रेव उक्तम ठीकर न तो संदीविचेत क्या बनेगा इसका संदीविचेत बनेगा बच्चो अत्र प्लस एव प्लस उक्तम ओके अत्र प्लस एव प्लस उक्तम मिलकर की क्या बना अत्रेव उक्तम नेक्स है व्रक्षाग्रवासी व्रक्षाग्रवासी तो क्या बनेगा व्रक्ष प्लस अग्रवासी, मिलकर की क्या बना? व्रक्ष अग्रवासी, नेट्स रबचो त्वग वस्त्रधारी, त्वग वस्त्रधारी, त्वग प्लस वस्त्रधारी, इसका संदी विच्छेत होगा, ठीक है? नेक्सर बच्चो अंतिम प्रश्च संक्या 4 का विब्रन अंतिम है विब्रन तो इसका संधी विचेत क्या बनेगा विब्रत प्लस न विब्रत प्लस न ओके प्रश्च संक्या 4 जो संधी विचेत वाला है वो हमने समझ लिया बच्चो आप लोगोंने आशा करती हुँ समझ मे प्रस्तंक्या 5、 question 5 है बाच्चो अधो लिखीता नाम पदानाम लिंगम विभक्तिम वचन रिखत अधो लिखिता नाम पदानाम यानि कि नीचे जो वर्स दिये गए पद दिये गए बच्चो उनमें कौन सा लिंग है कौन सी विभक्ति और कौन सा वचन है वो हमें लिखना है ओके यठा करके जो example दिया गया है बच्चों पहले उस पचाचा के लेते हैं पहले यठा करके example है जी करी नाम पद है उसमें हमें क्या क्या बताना है यहां लिखा है लिंगम विभक्ति और वचिनम चीकर ना तो लिंग कौन सा है यहां पर पुलिंग है विभक्ति कौन सी है शस्ती है ठीक है बचों वेच्पिंटर थोड़ा सा यहां पर ठीक है और वचिन कौन सा है पहुवचन है ओके तो करिणाम पद है उसमें विभक्ति कौन सी है शस्ती लिंग कौन सा है पुलिंग और वचन कौनसा है पहुवचन ओके नेक्स देखते हैं कस्तूरी कस्तूरी पद में क्या क्या है कस्तूरी पद में है स्त्रीलिंग तो स्त्रीलिंग हम लिख देंगे हम विभक्ति कौनसी है प्रत्मा और वचन कौनसा है एक वचन एक वचन हम लिखेंगे इस तरह स लेक्ट से युद्धे युद्धे पद में हमें सबसे पहले बताना हैzwING कौनसा जेंडर है पुलिंग है ठीक है नहीं तो फुलिंग हम लिखेंगे विभक्ति कौनसी है सब्दमी और वचन कौनसा है एक वचन है तो हम लिख देंगे एक वचनम next सिमंतिनीशू सिमंतिनीशू इसमें जो यह स्ट्रीलिंग का पहत है बच्चो तो क्या लिखेंगे हम स्ट्रीलिंगम विभक्ति काउन सी है सब्चमी और बचन कौन सा है बहू बचन है तो लिख देंगे हम बहू बचनम नेट्स है बलवन्तम है, बलवन्तम में क्या है बच्छो सिर लिंगम? लिंगम है कौनसा लिंगम है स्त्री लिंगम नेक्स है द्वितिया विभक्ति और वचन कौनसा है एक वचनम ठीक है सौरी बच्चो नपुसक लिंगम रहाएगा वलवन्तम में ओके नेक्स है शूल पाणी छूल पानी में कौना में वहल्म है इसमें जैंटर से तो लिखेंगए हम पुलिंगगम वीभक्ति कौनसी है और वचन कौनसा एक वचन तो लिखेंगे हम एक वचनम नेक्स शक्रस्य शक्रस्य वद में शक्रस्य किसका है यह पुलिंग है तो पुलिंगम विभक्ति कौन से है शश्ठी और वचन कौन सा है एक वचरम ओके तो प्रश्चन संक्या पाच में हमने सभी पदों का लेंग विभक्ति वचन जान लिया है बच्चों लेट्स प्रस्प्रस्च संक्या च्छे पर चलते मुर्खे अत्रेव आगच्छती ठीक है और आई साइड में लिखाए शांता पलायते म्रियते कातर है विद्वत भी तत्रेव ठीक है तो बताइए बचो जो हमें विलोंपत मैच करने यानि कि जो अपोजेट से बचो वो लिखने हैं में तो जायते का अपोजेट वर्ड होग कि छिए नसंता मनने की अर्थ में ठीक है ड करद में लीद्वतर है जो बी का अपोजेट क्या वा विलों क्या हो तरह है ये शांता का है शांता आक गौा विद्वत भी और स्त्रेव तट्र्र्रम मिसें यहां पर ही और तत्रीम यह निवहां पर से और आगच श क्लेंगे और पलएते यह नीजे यह ने एयुकुते हां समान आर्थक पत सिमिलर यड puòर्ण हमें जो तीन वर दीए गए बच्छों उन्हें से लिखना है कि तो करी नां करी नाम का समानार्थक पत्या है अश्वा नाम गजा नाम गर्दबा नाम अश्व आथी के लिए प्रिक्ट थे हैं गज हाथ के लिए और हाथ कैonic के लिए हरी किसा प्राया अच्छी हाथी का ठीक ना तो करी नाम के यहाँ पर क्या होगा वो होगा गजानाम ओंसका है अभूत दोहां और डोस्ता अचलत हसं और भृत इन थेम क्षuard तुस्का आंसर होगा नेक्स वंडिया था सिमिलर वर्ड वंद्या का क्या होगा वं intense तो समरांं करने करने के अर्थ में और करतनीया यहां फरांद की होगा वं टैन्थ नीना टेका बुद्ध्यते गुद और पठीयते बुद्यते का आर्थ क्या हुआ और गम्यते से हम मैच कर देंगे ओके नेक्स आप फचू को गटाह का सेमिलर वड क्या है यहां पर तडागे यानि तालाप नल है जो नल को मुलते हैं टैप को ठीक है और कुम्भ है कुम्भ है इसका सिमिललर वर्ड हो कि संज Rand संजगान संजगान इसका संपिलर वर्ड होग को सन्जगानमार्यद बरे मार्ट में तो Seems similar वर्ड होगा हो संजगान नेक्स्त प्रशाए सांध अन्तिम्राश्न आं प्रश्न थीकर distance कोस्टकांतर गताम पदानाम उप्युक्त विभक्ति प्रयूगय अनुछेदम पूरियत जो कोस्टक में जो वर्ड दिये गए है बच्चो उनको विभक्ति के अकॉर्डिंग हमको यूज करते हुए फिलप्स को फिल करना है यह जो अनुछे दिया गया है परेग्राफ दिया कहानी जो है ठीक है ना उसे संदर भी परग्राफ है बच्चो ठीक है तो हम जैसे जैसे हिंदी आर्थ करेंगे आपको रिकॉल भी हो जाएगी एक अहां काका है खालिस्तान आकाश तो आकाश को विभक्ति का कोडिंग या पर होगा आकाश है डायमान आसीत यानि कि जो एक तो जल का लिए विभक्ति का कोडिंग के आए पर जलस्य तो फिल अप्समें फिल करेंगे जलस्य तो यानिकि प्यास होने के करण उसने जल को खोच किया यानिकि जल को ढूंडा तदा से खालिस्तान घट लिका है तो घट की जड़े के का कि दो जब जल को ढूंड रहा था पानी ढूंड रहा था तो उसने गड़ा देगा और गड़े में पानी तो थोड़ा था सह, खालिस्तान उपल, आणीे खालिस्तान घट वर्ड लिखाया पार्ति ठीक है तो उपल और घट का वर्ड कया लिखेंगें जो सह, उपलम आणीे गटे पार्ति यहां फिल कर देंगें सह, उपलम आणीे जो पत्रों को है वो लाकर के वो घटम पात्यती घड़े में वो डालता है जलम खालिस्तान में क्या ब्रैकेट में क्या लिखा है घट ठीक है ना तो जलम घटस से उपर ही आगच जाती जो जल है वो घड़े के उपर आ जाता है खालिस्तान काक लिखा है ठीक है तो क्या लिखेंगी है वर्ड क्या बनेगा अपरी काक है सानंदम जलम पीत्वा त्रप्यति जो कववा है वो आनन्त पूर्वक जल पी करके त्रप्त हो जाता है उसकी प्यास बुझ जाती है ठीक है न तो हमने पढ़ा भी था पहले बच्पन में कहानी सूरिया ना, एक कवा प्यासा था, गड़े में पानी थोड़ा था, कवा लाया कंकर, पानी आया उपर, कवे ने पिया पानी, खतम हो गई कहानी, इस तरह से हमने कहानी पढ़ी थे, उससे संदल की था है बचो यह, पसके संस्क्रत भाशामें है, वि व्याकरण का पाड़ शेश है बचो उनपर चंचा करेंगे बचो ठीक है अगली कक्षा में बचो फिर मिलते हैं तब तक के लिए शुभम मंगलां